आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
नोवेल कोरोना वायरस के ताजनगरी में छह संदिग्ध मरीज मिलने के बाद ताजनगरी में दहशत का आलम है। कोरोना वायरस का असर होटल इंडस्ट्री, टूरिज्म इंडस्ट्री पर भी काफी पड़ रहा है। होटल इंडस्ट्री से जुड़े लोगों का कहना है कि इस महीने विभिन्न देशों से ताजमहल का दीदार करने आने वाले तीस फीसदी विदेशी सैलानियों की ऑनलाइन बुकिंग निरस्त कराई गई है।
नोवेल कोरोना वायरस के ताजनगरी में छह संदिग्ध मरीज मिलने के बाद ताजनगरी में दहशत का आलम है। कोरोना वायरस का असर होटल एंड टूरिज्म इंडस्ट्री पर काफी पड़ रहा है। होटल इंडस्ट्री से जुड़े लोगों का कहना है कि इस महीने विभिन्न देशों से ताजमहल का दीदार करने आने वाले तीस फीसदी विदेशी सैलानियों की ऑनलाइन बुकिंग निरस्त कराई गई है। होटल क्लार्क शिराज के जनरल मैनेजर फाइनेंस अमूल्य कक्कड़ ने बताया कि चीन में इन दिनों न्यू ईयर का सेलिब्रेशन मनाया जाता है। कोरोना के चलते चीन से विदेशी पर्यटकों का ताजनगरी आना नहीं हो रहा है।
बट ये वो सस्पेंशन है कि हम आज के बाद उनको वीज़ा नहीं देंगे। लेकिन उन कंट्रीज से जो टूरिस्ट ऑलरेडी हमारी कंट्री में आ गए हैं उनके लिए गाइडलाइंस इशू की गई हैं कि उनका जैसे अराइवल होता है होटल में आप अपने सीएमओ को, रिस्पेक्टिव सीएमओ को आप वो इन्फॉर्म करें। उनके यहाँ से डॉक्टर्स की टीम आती है, उनका वो सैंपल टेस्ट करते हैं, अगले दिन उसकी रिपोर्ट आती है। तो अब जैसे लास्ट दो दिन से हमारे पास इटली के दो ग्रुप थे, वो आए हमारे यहाँ। एक नौ आदमी का ग्रुप था, एक ग्यारह आदमी का ग्रुप था। हमने सीएमओ के ऑफिस में इन्फॉर्म किया, उनसे मेरी खुद बात हुई पर्सनली। उन्होंने अपनी टीम भेजी यहाँ पे, वो सैंपल्स अपने कलेक्ट लेके गए। फिर उनकी अगले दिन reports I. Unfortunately both the reports are negative.
होटल Clark Shiraz के जीएम फाइनेंस अमूल कक्कड़ ने बताया कि विश्व के विभिन्न देशों से आने वाले विदेशी मेहमानों को स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी गाइडलाइन के बारे में बताया जा रहा है कि वे बाजार, मॉल और भीड़ वाले स्थानों पर जाने से बचें। साथ ही अगर कोई विदेशी मेहमान में कोरोना के लक्षण नजर आ रहे हैं तो उसकी जानकारी सीएमओ ऑफिस में दी जा रही है।
हमारे जो गेस्ट आ रहे हैं उनको भी हम लोग इस तरीके से अवगत करते हैं कि ज़्यादा भीड़ भाड़ वाले इलाके में ना जाएं, आप होटल में अपने आप को आ, मतलब आ, सीमित रखें, मॉल्स में नहीं जाएं, नर्सरी, ताजमहल तो खैर उनको जाना ही है। ताजमहल जब भी जाएं आप ऐसी जगह पे हों, आपके हाथ में हैंकरचीफ होना चाहिए ताकि अगर आपको कफ या कुछ होता है तो आप कम से कम अपने को वो लगा रखें। मास्क पहनने के लिए हम लोग उनको एडवाइस कर रहे हैं कि जब भी आप पब्लिक प्लेस पर जाएँ पुट your mask. इस तरह की जो भी एक प्रिकॉशनरी जो भी चीज़ें हो सकती हैं, we are trying to brief them. And वो लोग भी अपने आप में काफ़ी इंटेलिजेंट हैं because they also know there is a problem. But fortunately हमारी कंट्री में अभी उसका ऐसा कोई असर नहीं देखने को आया, so that way we are little safe.
Novel corona virus पर शहर के प्रमुख पर्यटन व्यवसायी राजीव तिवारी का कहना था कि कुछ सालों से होटल और पर्यटन व्यवसाय में डाउनफॉल चल रहा है। ऐसे में चीन से फैले नोवेल कोरोना वायरस से पर्यटक बाहर देशों में निकलने से परहेज कर रहा है। इसका प्रत्यक्ष असर होटल टूरिज्म इंडस्ट्री पर नजर आ रहा है।
आगरा में जनवरी, फरवरी, मार्च में मुख्य रूप से चीनी पर्यटक आता है। तो जैसे ही ये खबर फैली तो जो चीनी पर्यटक यहाँ विचरण कर रहे थे उन्होंने भी वापस जाने का प्रोग्राम बनाया और धड़ाधड़ कैंसलेशंस होटलों में आने प्रारंभ हो गए। जो प्रमुख सीज़न था, टूरिस्ट सीज़न, उसके, उसको देखते हुए लगभग 30 से 35 प्रतिशत कैंसलेशन आ चुके हैं। अभी जो सूचना मिली कि छः लोगों को संदिग्ध हैं कोरोना वायरस से, उनको दिल्ली भेजा गया है। उसके बाद तो अफरा तफरी सी मच गई है।
राजीव तिवारी का कहना था कि ताज नगरी को ताजमहल के चलते पूरी दुनिया में जाना जाता है। यहाँ हर रोज हजारों की संख्या में देशी विदेशी पर्यटक आते हैं। इस माहौल में पुरातत्व विभाग को ताजमहल के अंदर एक ऐसा रूम तैयार करना चाहिए जिसमें पर्यटक के बीमार होने पर जिला अस्पताल के आइसोलेशन वार्ड में भिजवाया जा सके।
कि वैसे तो केंद्र सरकार भी और राज्य सरकार भी इसमें कई तरह के जो है स्टेप्स ले रहे हैं कि जो टूरिस्ट हिंदुस्तान आता है या इस प्रकार के जो संदिग्ध लोग उनके संज्ञान में आते हैं, उनको तुरंत आइसोलेशन किया जाता है और उपचार किए जाते हैं। पर जैसे अब ताजमहल है हमारे यहाँ, स्मारक हैं, ताजमहल है या और बड़े स्मारक हैं, तो कम से कम ताजमहल जहाँ प्रतिदिन 25 से 40 45 हज़ार पर्यटक रोज़ आता है, वहाँ पर कुछ एक वॉर रूम टाइप का एक कमरे में ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए कि जहाँ कोई यदि बीमार होता है, स्वयं उसको लगता है मैं बीमार हूँ या संदिग्ध पाया जाता है, उसको तुरंत उसका जो है वहाँ टेस्ट किया जा सके और उसको आइसोलेशन जो है एंबुलेंस आदि से तुरंत उसका इंतज़ाम किया जाए, ये अत्यंत आवश्यक है।
कोरोना वायरस को लेकर ताजनगरी वासियों में दहशत का माहौल बना हुआ है। स्वास्थ्य विभाग के साथ जिला प्रशासन शहर के हालातों पर नजर बनाए हुए है। सी न्यूज के लिए अजय बहादुर की रिपोर्ट।